नमस्कार दोस्तों, BCD Tech के इस भाग में आपका फिर से स्वागत है दोस्तों इस वीडियो भाग में मैं आपको Reliance Geo Network के बारे में बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि आप इस Reliance Geo Network को कैसे एसेस कर सकते हैं और कैसे आप इसकी SIM को खरीद सकते हो और दोस्तों साथी में आपको मैं ये भी बताऊंगा कि करंटली धेली NCR में Reliance Geo Network का क्या स्टेटेस है आपको कितनी डाउनलोड स्पीड मिल जाती है और क्या आपकी अपलोड स्पीड है और क्या ये नेटवर्क आपका Voice Over LTE या HD Voice को सपोर्ट करता है तो दोस्तों आएए अब इन सब के बारे में जानते हैं दोस्तों ये है मेरा Reliance Geo की तरफ से marketed phone LIF Wind 4 तो दोस्तों आपने अगर हमारी पुरानी वीडियो नहीं दे रखी इस phone के बारे में तो इसका लिंक यहां flash कर रहा है तो दोस्तों इस वीडियो एपिसोड में मैं दिखाने जा रहा हूँ कि कैसे ये phone प्रफॉर्म करता है इस Reliance Geo Network के उपर और कैसे ये Reliance Geo वर्क कर रहा है इस समय NCR में दोस्तों फिलाल देखा जाए तो मेरा अब ये SIM हो चुका है अक्टिवेट तो सबसे पहले आपको प्रसेस बताते हूं कि आपको रिलाइंस जियो की SIM कैसे मिलती है तो फिलाल आपको Reliance Digital Store या Digital Express Store पर जाना पड़ेगा और वहां पर जाके आपको LYF ब्रांड के phone खरीदने पड़ेंगे आप दोस्तों कोई भी मोडल खरीद लीजिए LYF की तरफ से तो आपको साथ में मिलेगी एक 4G SIM तो दोस्तों इस 4G SIM को एक्टिवेट कराने के लिए आप अपने साथ एक ID प्रूव एक एड्रेस प्रूव और एक फोटो ले जाए और दोस्तों आपको कुल कीमत पे करनी पड़ेगी जो फोन की MRP है SIM साथ में फ्री है तो दोस्तों फिलाल जैसे आप फोर्म को भरोगे और आपका फोर्म स्कैन होगा तो आपका जो रैफरी है उसके पास एक स्टोर से या डिलर की तरफ से कॉल जाएगी आपके रैफरी को उस कॉल को पिकप करना पड़ेगा वह आपकी वेरिफ और आपको 10-12 गंटे के अंधर एक मुंबाइक की नंबर से तो दोस्तों वह भी आपके या रैफरी के पास ध्यान रखें दोस्तों यह आपके पास नहीं आपके रैफरी के पास आई आपका रैफरी आपकी अडेन्टिफिकेशन को फिर क्लिर करेगा और उसके बात आपको जो आपका रिजिस्टेड मोबाइल नंबर है कि आपकी सिम एक्टिवेट हो चुकी है और इसमें आप 197 को डायल करें आप जैसे 197 को डायल करोगे तो आफ्टर लेंगविज ऑप्षिन आपको पूछा जाएगा कि आपने जो आईडी दे रखी है जैसे कि मेरे केस में पासपो güid करानी का हो दोस्तों सात मैं आपको घ्र Griffith में मिलेगा कि आप माले जो की यफोड कर ले दोस्तों आईए मैं आपको दिखा देता हूं कि इसके साथ आपको क्या फ्री मिलता है तो दोस्तों सबसे पहले तो आप देश होते हैं कि लिखा हुआ है 10 सितंबर तक और 100 मिनट्स की कॉलिंग जो की वैलिड है अगें 10 सितंबर 2016 तक और साथ में 2GB का डेटा मिल जाएगा अगें वह भी वैलिड है 100 मिनिट्स की कॉलिंग और साथ में 2GB का डेटा तो दोस्तों आप देश होते हैं कि इस फोन के साथ सिर्फ मुझे मिला है 2GB का डेटा और दोस्तों अगर मैं यहां पर रिचार्ज करने की कोशिश करूं तो दोस्तों आप यहां पर देश होते हैं कि प्लैन ऐसे हैं फिलाल अडवांस रेंटल रिवर्स एस तो यहां पर देश होते हैं कि 400 मिनिट की ऑफ कॉल लोको और एस्टी आपको जीरो यहां पर अभी कोई प्लैन अप्डेट नहीं हो इसका मतलब यहां पर डेटा इंडिविजल पैक्स देसकते हो 10GB का मैक्सिम्म हैं दोस्तों इस प्लैन के अकॉर्डिंग और फिलाल जीरो रुपे हो इसकी किमत है कॉल और SMS की बात करें यहां पर रेट कटर्स देख सकते हो काफी सारे तो दोस्तों यह हो गया इसका प्लैन और फिलाल यहां पर आप टॉप देसो तो दोस्तों अभी फिलाल टॉप तो एक्टिवेट हो चुके हैं फिलाल देसों तो कि मैक्सिम्म टॉप आप 5,000 रुपे तक करवा सकते हो जिसमें आपको पांच जार साथ सुपचा पास रुपे तक का टॉक टाइम मिल जाएगा तो दोस्तों यह है रिलाइंस जियो का सिम जो की चल रहा है ल वाई एफ विंट 4 के उपर तो दोस्तों फिलाल अब जाने से पहले में आपको दिखा देता हूं कि आपको स्पीड क्या मिल रही है स्पीड टेस्स की बात करें देशते की स्पीड करीबन करीबन इस फोन के उपडे बिल जाएगी आपको 25 mbps । और करीबन-करीबन 9 MBPS करीबन-करीबन आपको मिल जाएगी अपलोड स्पीड तो दोस्तों हाला कि यहां पर वादा किया जारा था कि 120 MBPS तक कि आपको स्पीड मिल जाएगी फिलाल स्पीड है 22 MBPS डाउनलोड और करीबन-करीबन 9 देशंबर 5 MBPS अपलोड तो दोस्तों यहां पर स्पीड 120 नहीं है फिलाल मैं अभी इंडॉर में तो मैं आपको लेटस अपडेट देता रहूंगा कि स्पीड कैसे अपडाउन हो रही है जैसे मैं आपको बाहर ले चाहता हूं फिलाल अगर आप यहां पर नेटवर्क की बात करें तो नेटवर्क इस समय कोई ज्यादा कमजोर नहीं है माइनस 74 dbm है तो दोस्तों नेटवर्क उतना कमजोर नहीं है दोस्तों एक वर अटल के नेटवर्स से भी देख लेते हैं कि उस पर कितनी स्पीड मिल रही है तो द डाउनलोडम और अपलोडिंग स्पीड अक् priority टो दोस्तों यह पर आप अपलोड सी शिच अगराथे ज़रste करनेल के कि यहाँ पर मैं टिलेर कड़ें फिलाल ओनेवर्क के वह Medal of पर HD लिख रहा है तो दोस्तों ऐसा इसलिए आ रहा है कि फिलाहाल आपका जो रिलाइंच जियो नेटवर्क है वह वाइस ओवर LTE को सपोर्ट करते हैं मतलब कि आप इसमें एक HD quality की वाइस का आनेंदलिस होते हैं तो दोस्तों वाइस ओवर LTE फिलाल मैं आपको इसके बारे में पहले ही बता चुका हूं तो फिलाल यहां पर थोड़ा सा अपडेट है कि वाइस ओवर LTE एक तरह से HD quality की वाइस को ट्रास्पर कर रहा है 4G बेंड के थुरू तो दोस्तों हाला कि अभी तक तो क्या होता आ रहा है कि जो आपके जो वाइस है वो 2G यह 3G बेंड पर चलती है तो फिलाल अगर आप 4G से और जैसे कि बहुत सारे और है वाइस ओवर आई-पी बिल्कुल सेम दोस्तों वही टेखनीक है यहां पर आपकी वाइस डेटा पैकेजिस में बढ़ जाती है और वह आपके 4G नेटवर्क मतलब कि एक तरह से इंटरनेट के थूरू ट्रांसफर होती है आपके फोन से लेके Всё कि वहांब खेंटों पर आप चिरींग के आप करते हैं और अपको क्वालिटी वाइस आपको एक्स्प्रेशन मिलते तो अब फिलाल आप फोन के थूरू भी ऑडिशन दे सकते हो कैसे अगर आपके फोन में यह वाइस ओवर एल्टी होगी तो आप जो गाना यहां पर गाओगे बिल्कुल एक्टली उसी पीछ में उसी टॉन में और उसी फ्रि करने जा रहा हूं अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर दें अगर ना पसंद आए तो डिसलाइक कर दें और दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों का शेयर करना ना भूलें ताकि वह भी जान पाएं कि आपको एल वाई एफ के जो फॉन करना ना बोले सब्सेशन लिंक आपको यहां पर देखने को मिल जाएगा और दोस्तों मेरी आगे आने बाले इससी टैप की टेक्निकल वीडियो गैजर्स रिव्यू और मुबाइल फॉन रिविस के लिए आप उमारे चैनल को देखते रहें धन्यवाद नमस्कार जैहिन कर दो दो ego को दो सबहें प stör आपको 1 वीड़ यहां जैजर्स feeling of दाय झाप को दो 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 पाऎज़ पसक्षण दो झाल झाल